चलिए आज बनाते हैं कच्चे केलों के कोफ्ते। इसमें नो अनियन नो गार्लिक की recipe है और बनाना बहुत ही इजी है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक दर्जन कच्चे केले ले लिए हुए हैं। फिर हम उसको अच्छे से काट लेंगे। अब काटने के लिए मैंने एक साइड कट लगा के नाइफ़ से उसकी स्किन निकाल ली है। फिर आप उसे हाथ से ही स्किन को रिमूव कर सकते हैं इजीली। अब इसमें जो है वेस्टेज ज़ीरो होती है और आप इजीली जो है केले काट सकते हैं। तो फिर काटने के बाद उन्हें राउंड राउंड छोटा छोटा काट लेंगे और प्रेशर कुक करेंगे सिर्फ एक, दो या तीन बिसल के लिए, इससे ज़्यादा प्रेशर कुक नहीं करना है। अब जब तक केले जो हैं वो प्रेशर कुक होंगे, आप तीन से चार बड़े टमाटर ले लेंगे और उन्हें बीच में से रफली काट लेना है। साथ में जिंजर को भी रफली काट लेना है और साथ में ग्रीन चिली को भी रफली काट लेना है। अब क्या करेंगे, एक बड़ा बोल लेंगे, उसमें जो आपके केले हैं उनको निकाल लेंगे। इनको आप ठंडा होने दीजिएगा, बहुत ही गर्म होते हैं। अब मैंने यहाँ पे बोला है कि इसे ठंडा होने दीजिएगा, इसमें आपने पानी ऐड नहीं करना है कि पानी ऐड कर दिया ठंडा होने के, नहीं, इसमें पहले बहुत पानी, अगर आप पानी डालेंगे तो ये बहुत ही लिक्विड ही बन जाएगा, फिर इसके लड्डू नहीं बन पाएंगे। अब आप इसमें दो चम्मच जो है आप बेसन ऐड करेंगे, एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच कोरिएंडर पाउडर और एक चम्मच यहाँ पे मैंने मिक्स हर्ब सॉल्ट का यूज़ करा हुआ है और साथ में मैंने डाली हुई है किशमिश, थोड़ी सी आधा बॉल मैंने यहाँ पे किशमिश डाला हुआ है। और अब आप इसे अच्छे से मिथ लेंगे, आपको इसका डो बनाना है। मैं टर्मरिक डालना भूल गया था, फिर ऊपर से टर्मरिक ऐड करा हुआ है। पानी आपने जीरो रखना है यहाँ पे और फिर आपने गर्मा गर्म तेल में मीडियम फ्लेम कर लेनी है और उसमें ऐड करने हैं आपने ये कोफ्ते। अब कोफ्ते बनाते टाइम इस बात का ध्यान रखिएगा कि साइज़ जो वो छोटा रखिएगा और मीडियम फ्लेम पे कुछ इस तरह से आप उन्हें अच्छे से पका लेंगे। बिना हिलाए कुछ देर डीप फ्राई करने के बाद ये अपने आप ही ऊपर आ जाएंगे। आप इन्हें उस टाइम पे टर्न डाउन कर सकते हैं और इस तरह से आपने कुछ इसे पका लेना है। फिर आपने सेम कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल के उसमें कोरिएंडर और जिंजर डालना है। मैं यहाँ पे सात्विक खाना बना रहा हूँ तो ये सात्विक खाना की श्रेणी में ही आते हैं। अब जिंजर को अच्छे से पकाने के बाद आप उसमें ऐड करेंगे टमाटर और टमाटर को भी हम अब थोड़े से पाउडर मसाला डाल के अच्छे से पका लेंगे। तो इसमें जाएगा सॉल्ट, टर्मरिक और गरम मसाला। अच्छे से पाउडर मसालों को यहाँ पे भून लेंगे और फिर ऊपर से टमाटर के ऊपर लगा देंगे ढक्कन। अब ढक्कन लगाने के बाद इन्हें अच्छे से बिल्कुल लो फ्लेम पे या मीडियम फ्लेम पे आपने पकने देना है। फिर आप इसमें ऐड करेंगे थोड़े से काजू और हरी मिर्च और इसमें जब ये बहुत ही ज़्यादा थिक हो गया है तो मैंने इसमें पानी ऐड करा हुआ है और इसे अच्छे से कर लिया है ग्राइंड। ग्राइंड करने के बाद ये कुछ इस तरह से आपका ग्रेवी पेस्ट बन जाएगा। अब आपको इसे बॉईल करना है। मैंने यहाँ पे थोड़ी सी और ग्रीन चिली ऐड करी हुई है ताकि वो जो उसकी स्वीटनेस है वो थोड़ी कम हो, स्पाइसीनेस थोड़ी और एक्स्ट्रा आए। फिर आप इसमें अच्छे से इसे उबाल आने देंगे और अब आप इसमें ऐड करेंगे कोफ्तों को। और कोफ्ते ऐड करने के बाद अब आप इसे कम से कम तीन से चार मिनट और पकने देंगे और इसी के साथ आपकी एक बहुत ही डिलीशियस कच्चे केलों की no onion no garlic no cream homemade recipe बनके तैयार है। एंजॉय करिए recipe को और मुझे फॉलो करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।